नमश्कार दोस्तों आज हम आपको बताते हैं कि कैसे गोल्ड लोन सिक्योर है बाकी लोन की बजाए और कैसे हमारा गोल्ड सुरक्षित है घर में रखने में और दूसरी कंपनीज में रखने में इतनी कीमती वस्तु को हम खुले में घर में रखकर रिस्क में रहते हैं और हमारा दिमाग भी टेंशन में रहता है तो आज हम आपको एक्स्प्लेन करके बताते हैं कि कैसे आपका गोल सिक्योर है बाकी लोन की बजाए सबसे बड़ी बात दूसरा लोन, परसनल लोन, कार लोन, होम लोन अगर लेने के लिए कहीं भी जाएं तो वह सिक्योर तो है लेकिन वह बहुत ज़्यादा ब्याज में हमें प्रापत होता है बजाए इसके gold loan हमें कम समय में और कम ब्याज में प्रापत हो जाता है नमबर एक सबसे बड़ा point जिस company में हम gold loan लेने के लिए गए क्या वहाँ safe की सुविदा है यह हमें सुनिश्चित करना चाहिए कि उस company के पास insurance भी है जिस gold को जिस किमती वस्तु को हम अपने गले से लगा कर रखते हैं क्या वह company उसको safe रख पाएगी यह सबसुनिश्चित करने के लिए हमें उसके insurance का license की copy प्रापत करनी आवशक है बाद में हम किसी जमेले में पड़ें हमें insurance प्रापत ना हो यह हमारे लिए बहुत बड़ी दुविधा का कारण बन सकता है इसलिए अगर उस company के पास safe की सुविधा है insurance company के पास है alarm की सुविधा है guard की सुविधा है यह हमें सुनिश्चित करना पड़ेगा तो ही हमारा loan है जो हमारा gold है वे secure कहा जा सकता है बजाए इसके उस company के पास insurance नहीं है और हम उस company से loan ले रहे हैं कल को अगर company में खुदा ना खास्ता share गिर जाते हैं company में चोरी हो जाती है तो वे हमें insurance देने में अस्मत है अगर हम loan gold loan लेने से पहले इस बात को सुनिश्चित करें कि उस company के पास insurance के सुईदा है तो हमें किसी भी कठनाईयों का सामना नहीं करना पड़ेगा और हम बड़ी सुईदा से उस company से कम ब्याज में gold loan प्राफत कर सकते हैं अगर हम किसी ज्वैलर के पास जा रहे हैं तो हमें सुनिश्चित करना पड़ेगा कि वे ज्वैलर हमारी gold के purity को कम नहीं करेगा बगाए ज्वैलर के अगर हम किसी company में वाय करें तो वे एक secure loan माना जाएगा और हमें अपने gold की safety भी प्राफत होगी सुनियार के जाने की बजाए दोस्तों मैं बार बार यही कह रहा हूँ सुनियारे के पास जाने की बजाए अगर registered company से ही gold loan ले तो वे एक secure loan होता है धन्यवाद दोस्तों